हेलो एवरीवन, तो जैसे हमने पिछले लेक्चर में देखा था continuous and batch type biogas plant, तो यहाँ पर एज पर द कंस्ट्रक्शन हमारे पास डोम एंड ड्रम टाइप है, ठीक है। तो डोम टाइप का आपको कंप्लीट जो आपका प्लांट होगा, ठीक है, या फिर जो डाइजेस्टर होता है मेनली इस तरीके का आपको डोम शेप का मिलेगा। एंड ड्रम टाइप में आपको सिलेंड्रिकल शेप का इस तरीके का जो डाइजेस्टर या मेन पार्ट जो होता है जहाँ पर मीथेन गैस का फॉर्मेशन होता है या बायोगैस का फॉर्मेशन होता है, तो यहाँ पर हम लोग इस तरीके से ड्रम टाइप में क्लासीफाई कर सकते हैं, ठीक है। तो इसका कंस्ट्रक्शन हमने देखा था, तो यहाँ पर हम देख सकते हैं this is the floating gas holder या फिर जो हमने ड्रम टाइप हमारे पास जो होता है, ठीक है, ड्रम टाइप BIOGAS PLANT, तो हम इसको क्लासीफाई करते हैं, जिसमें कि मेनली जो गैस का जो चैम्बर होता है जहाँ पर गैस को कलेक्ट करना है, तो ये फ्लोट करता हुआ रहता है, ठीक है। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि ये जो आपका चैम्बर है this is digester, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग डाइजेस्टर में जो भी स्लरी है या जो भी बायोमास हमें ऐड करना है मीथेन गैस फॉर्मेशन या फिर बायोगैस फॉर्मेशन के लिए, तो वो यहाँ पर हम ऐड करते हैं, ठीक है। ये बीच में एक आपको पार्टीशन वॉल दिख रहा होगा, ठीक है। तो ये पार्टीशन वॉल है ताकि जब हम लोग ऐड करेंगे तो ये आपका जो भी स्लरी होगा या फिर बायोमास होगा वो इस चैम्बर में होगा, फर्स्ट चैम्बर में, ठीक है। एंड जब गैस फॉर्मेशन हो जाएगा देन ये इसको ट्रांसफ़र कर दिया जाता है टू द चैम्बर टू, ठीक है। एंड इसके बाद फिर ये आउटलेट चैम्बर में इसको भेज दिया जाता है। दूसरा यहाँ पर हम देख सकते हैं दैट इज़ मिक्सिंग पिट, ठीक है। तो अगर हम आ, सबसे पहला जो स्टेज, अगर हम टू स्टेज में अगर हम प्रोसेस कर कर आ रहे हैं तो सबसे पहले हम मिक्सिंग करते हैं मिक्सिंग पिट में, ठीक है। कम्प्लीटली हम इसको स्लरी में कन्वर्ट कर लेते हैं जो भी काउडंग एंड वाटर को मिक्स करके, ठीक है। तो ये स्लरी में कन्वर्ट हो जाता है। एंड जब हम लोग मिक्सिंग कर रहे होते हैं तब ये जो इनलेट पाइप होता है, ठीक है, यानी कि इनलेट जो आपका वाल्व होगा इसको हम क्लोज रखते हैं, ठीक है, ताकि हम इसको सबसे पहले कम्प्लीटली अच्छे से मिक्स कर लें मिक्सिंग पिट में। एंड इसके बाद फिर जब आप का जो स्लरी है वो मिक्स हो जाएगा, स्लरी रेडी हो जाएगा, देन हम इस आउटलेट पाइप का जो वाल्व होगा हम उसको ओपन कर देंगे एंड यहाँ से ट्रांसफ़र करेंगे टू दिस चैम्बर, ठीक है। तो ये आपका डाइजेस्टर के चैम्बर वन में आ जाएगा। एंड इसके बाद जब हम लोग उसमें इस चैम्बर में जब ट्रांसफ़र कर रहे होंगे स्लरी को, तो आपका जो ये वाला सेकंड चैम्बर का जो मीडिएटर होगा, दैट मीन्स कि जो भी वाल्व होगा, ठीक है, जो ओपनिंग होगा उसको भी हम लोग क्लोज करके रखेंगे, ठीक है, ताकि ये दूसरे चैम्बर में ट्रांसफ़र ना हो। अब ये फर्स्ट चैम्बर में आपके पास इस तरीके से आप इसको कवर करके फिफ्टी टू सिक्सटी डेज़ के लिए छोड़ देंगे, ठीक है। एंड उसके बाद फिर हम वेट करेंगे कि गैस का फॉर्मेशन होगा एंड गैस का जैसे ही फॉर्मेशन होगा, ठीक है, ये आपका इस गैस होल्डर में जाएगा, ठीक है। एंड अगर हमें इस डाइजेस्टर को हाफ फिल्ड करना होता है, पार्शियली फिल करना होता है, ठीक है, तो जैसे जैसे आपका गैस फॉर्मेशन होगा यहाँ पर इस डाइजेस्टर के अंदर, वैसे वैसे ये जो गैस होल्डर है, ठीक है, ये फ्लोट करता रहता है। एंड जैसे जैसे लेवल बढ़ेगा या गैस का प्रेशर बढ़ेगा तो ये जो आपका गैस होल्डर है वो अपवर्ड मूव करेगा, ठीक है। प्रेशर अगर डिक्रीज़ होगा तो ये इसका जो लेवल है वो बिलो चला जाएगा। तो इस तरीके से ये गैस के प्रेशर पर डिपेंड करता है, ये फ्लोट करता रहता है, इसका जो लेवल है वो फिक्स नहीं होता है, ठीक है। ये जैसे जैसे गैस रिलीज़ होता जाएगा, फॉर्म होता जाएगा, तो गैस होल्डर का जो लेवल है वो भी वेरी करता हुआ जाता है। तो इस वजह से इसका जो नेम है ये फ्लोटिंग गैस होल्डर टाइप कहलाता है, ठीक है। तो इस आपको इस गैस चैम्बर में जो गैस होल्डर है, ठीक है, ये फ्लोट करता रहेगा एज़ पर द जो भी गैस फॉर्म में हुआ है उसका प्रेशर के अकॉर्डिंग। एंड उसके बाद जब हमें कलेक्ट करना होगा तो हम गैस पाइप के थ्रू सिलेंडर में यहाँ पर कलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। एंड इसके बाद फिर जैसे ही गैस का फॉर्मेशन कंप्लीट हो जाएगा, देन इसका जो ओपनिंग होता है सेकंड चैम्बर का, ये ओपन कर दिया जाता है। एंड then फिर यहाँ पे जो भी स्लरी है वो इस चैम्बर में ट्रांसफ़र कर दिया जाता है एंड इस आउटलेट पाइप के थ्रू इस आउटलेट चैम्बर में ट्रांसफ़र कर दिया जाता है। एंड इसके बाद जो आपका रेस्ट जो भी स्लरी रह जाता है, ठीक है, वह कंप्लीट प्रोसेस होने के बाद तो उन स्लरी का यूज़ प्लांट में एज अ मैनुअल यूज़ कर लिया जाता है, ठीक है, ताकि प्लांट्स को कुछ न्यूट्रिएंट्स मिल जाए। तो ये कंप्लीट प्रोसेस होता है फ्लोटिंग गैस होल्डर का, ठीक है। एंड ये आपका जो डाइजेस्टर है ये आपको सिलेंडर का शेप में दिखेगा, तो इस वजह से ये ड्रम टाइप BIOGAS PLANT कहलाता है, जहाँ पर फ्लोटिंग गैस होल्डर टाइप हम यहाँ पर यूज़ करते हैं। सो सेकंड वन हमारे पास था डोम टाइप, ठीक है। तो यहाँ पर हम इसको फिक्स्ड डोम टाइप कहते हैं, फिक्स्ड डोम डाइजेस्टर। तो ये जो डाइजेस्टर होता है ये आपका इस तरीके का डोम शेप का होगा, ठीक है। तो यहाँ पर भी आपके पास मिक्सिंग मिक्सिंग चैम्बर होगा, ठीक है। तो मिक्सिंग चैम्बर में हम काउडंग्स एंड वाटर को मिक्स करके एक स्लरी में कन्वर्ट कर लेंगे, स्लरी बना लेंगे। एंड इनलेट चैम्बर में के हेल्प से इनलेट पाइप के थ्रू हम इसमें डाइजेस्टर में इसको इन कराएँगे, ठीक है। यहाँ पर एक ही चैम्बर होता है, तो ये स्लरी आपका कंप्लीट चैम्बर में फिफ्टी टू सिक्सटी डेज़ के लिए हम इसको रेस्ट में रहने देंगे। एंड इसके बाद कुछ जो स्पेस यहाँ पर बचा है, यहाँ पर गैस फॉर्मेशन होगा, गैस के लिए स्पेस होगा। एंड इस गैस में जो भी गैस यहाँ पर प्रोड्यूस होगा इनको गैस पाइप के थ्रू यहाँ से रिमूव कर लिया जाएगा, ठीक है। एंड इसके बाद गैस फॉर्मेशन कंप्लीट होने के बाद जो भी स्लरी रेस्ट रह जाएगा, इनको आउटलेट चैम्बर के थ्रू यहाँ से रिमूव कर लिया जाता है, ठीक है। तो ये जो डोम टाइप डाइजेस्टर है, ये सिंपल कंस्ट्रक्शन वाइज, ठीक है, डोम शेप का होता है, जिसकी वजह से ये dome fixed dome digester. And यहाँ पर जो भी गैस है, ठीक है, तो यहाँ पे जो गैस चैम्बर था, ठीक है, गैस स्टोरेज था, ये फ्लोट नहीं कर रहा है, ठीक है, ये फिक्स रहता है। ये गैस का प्रेशर इंक्रीज़ होगा, डिक्रीज़ होगा, ये इस पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, ठीक है, इसको ये पाइप के थ्रू यहाँ से कलेक्ट कर लिया जाता है, ठीक है। तो ये कंस्ट्रक्शन वाइज यहाँ पर हम क्लासीफाई करते हैं as dome dome type and drum type, ठीक है। एंड यहाँ पर और एक चीज़ नोटिस कर सकते हैं, ये जो आपका कंप्लीट डाइजेस्टर होता है, ठीक है, तो ये डाइजेस्टर आपका ग्राउंड लेवल के अंदर होता है, ठीक है। अगर हम ये ग्राउंड लेवल इसको कंसिडर कर रहे हैं तो ग्राउंड लेवल के अंदर आपका डाइजेस्टर होता है, मिक्सिंग पिट हमारे ग्राउंड लेवल के ऊपर होता है, एंड जो आउटलेट चैम्बर होता है ये भी ग्राउंड लेवल के ऊपर होता है, ठीक है। तो सिर्फ और सिर्फ ये जो आपका डाइजेस्टर होता है ये आपका ग्राउंड लेवल के अंदर होता है, ताकि यहाँ पर जो टेम्परेचर लेवल होता है ये कांस्टेंट होता है, जो कि मीथेन फॉर्मेशन या बायोगैस फॉर्मेशन में काफ़ी ज़्यादा रोल प्ले करता है, ठीक है। तो यहाँ पर भी अगर हम देख पाएँ तो ये आपका ग्राउंड लेवल है, ठीक है, यहाँ पे तो ग्राउंड लेवल के अंदर आपका ये कंप्लीट डाइजेस्टर यहाँ पे फिक्स्ड होता है, ठीक है। So that's all about the drum type and dome type biogas plant. Thank you everyone.